नमस्कार, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल वारल हिंदी नूज में स्वागत है दोस्तों आखिर पता लग गया, इंसान को गुसा क्यों आता है? वेग्यानिकों ने इस बात का पता लगा लिया है कि हमें भूख लगने के साथ ही साथ गुसा क्यों आने लगता है? व्यक्ति के दिमाग में सेरोटोनिन हार्मून के स्तर में होने वाला बदलाव दिमाग के उस हिस्से पर प्रभाव डालता है, जो गुष्ट से को नियंत्रित करता है यह बदलाव तब होता है जब कोई व्यक्ति भुखा या तनाव में होता है युनिवर्सिटी आयक कैब्रिज में हुए अध्ययन में यह दावा किया गया है इससे पहले माना जाता है कि सेरोटोन इनकिस्तर में कमी होने पर व्यक्ति को गुसा आने लगता है व्यक्तित्वा और आसपास के माहौल की वज़े से होता है अमेरिका के युनिवर्सिटी आफ नौट केरोलाइना की एक डॉक्टर छातरा जेन लिफर मेकोर माग ने बताया हम सभी जानते हैं कि भूखा महसूस करने से कभी-कभी हमारी भावनाएं और दुनिया को लेकर हमारे विचार भी प्रभावित होते हैं हाल ही में हैंगरी शब्द और सफोर्ट शब्द कोश ने स्विकार किया है जिसका मतलब होता है कि भूख की वज़े से गुसा आना इमोशन जर्नल में प्रकाशित अध्ययन की मुखे लेखक मेकोर माग ने बताया हमारे अनुसंधान का उद्देश भूख से जुड़ी हुई भावनात्मक स्थितियों का मनोग ज्यानिक तरीके से अध्ययन करना है जैसे कि कोई कैसे भूखा होने के साथ ही गुसा भी हो जाता है उन्होंने बताया कि इस संबंद में 400 से ज्यादा लोगों पर किये गए अनुसंधान में पता चला है कि सिर्फ माहौल ही इस बात पर असर नहीं डालता है कि क्यों कोई भूखे होने से गुसा हो जाएगा यह लोगों के भावनात्मक जागरूता किस तर से भी तय होता है वे लोग जो इस बात के प्रती अधिक जागरूक होते हैं कि उन्हें भूख लगी है या नहीं ऐसे लोगों में गुसा होने की संभावना कम होती है अब पहली बार यह बताया गया कि यह रसायन किस प्रकार व्यक्ति के विवहार पर प्रभाव डालता है इससे यह भी पता लगा है कि कुछ लोग गुष्ट से में कैसे अपना आपाख हो बैठते हैं इस अध्ययन को बायो लाए अजीकल साइकेटरी में प्रकाशत किया गया है इस अध्ययन से विज्ञानिक क्रोध को नियंतरित करने वाली प्रभावी दवाओं और उपायों को विक्सित कर सकेंगे अगर आप अपने गुष्ट से को काबू में नहीं रख पाते तो इस से आपका ही नुकसान है आपका स्वास्त्र खराब होता है आपके मस्तिश्क को हानी पहुंचती है आपका ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है आईए जाने गुष्से को काबू में करने के कुछ गुण एक बात करते वक्त अगर वाद विवाद की संभावना देखे तो खुद को तरक से दूर रखे दो गुष्से को शांत करने के लिए अच्छा गान आगाएं या सुने जो आपको पसंद हो तीन अच्छी चीजें सोचें जो चीजें आपको खुशी देती है चार क्रोध को कम करने के लिए बाचीत बंद करें और खाने में जोट चीज पसंद है उसे स्वय हम के लिए बनाना शुरू करें तो कुछ ही समय में आप क्रोध को भूल जाएंगे पांच योगा हमारे शरीर और मन की संतुलन को ठीक रखने में हमारी मदद करता है हर रोज योगा का और मेडिटेशन का प्रयास क्रोध को नियंतरन करने में बहुत हद तक मदद करता है दोस्तों में आप तक नई नई वीडियो पहुचाता रहुए इसके लिए आप मेरा चानल सब्सक्राइब करना ना भूले थांक यू